हेलो, जय हिंद फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। आइए आज इस वीडियो में जानेंगे हम वेद के बारे में। वेद से आपका परिचय कराते हैं। वेद प्राचीन भारत के पवित्र साहित्य हैं, जो हिंदुओं के प्राचीनतम और आधारभूत धर्म ग्रंथ धर्म ग्रंथ है। वेद विश्व के प्राचीन साहित्य भी माने जाते हैं। वेदों का अर्थ होता है ज्ञान। तो वेदों का, हमारे वेदों का अर्थ, वेद का अर्थ क्या होता है? ज्ञान। ये आपका एग्जाम में पूछा गया है, वेद का अर्थ क्या होता है? तो वेद का अर्थ होता है ज्ञान। वेद हमारे चार हैं, ऋग्वेद, वेद हमारे चार हैं, कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। आइए स्टार्ट करते हैं ऋग्वेद। ऋग्वेद ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को क्या कहते हैं? ऋग्वेद कहते हैं। ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहते हैं। इसमें दस मंडल, एक हजार, एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। दस मंडल मोस्ट इम्पोर्टेंट है, दस मंडल हैं, एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं एवं दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएँ हैं। इस वेद के ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होतु कहते हैं। नोट डाउन कर लीजिए। इस वेद के जो ऋग्वेद है, इसके पढ़ने वा, पढ़ने वाले ऋषि को क्या कहते हैं? होतु कहते हैं। इस वेद से आर्य के राजनीतिक प्रणाली, इतिहास एवं ईश्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिलती है। ऋग्वेद में ईश्वर की महिमाओं का वर्णन किया गया है और राजनीति प्रणालियों का ऐतिहासिक वर्णन किया गया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन। विश्वामित्र द्वारा यह रचित है। विश्वामित्र द्वारा यह रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सावित्री को समर्पित गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र किस वेद में है? तो वो ऋग्वेद से लिया गया है। ये क्वेश्चन आता है। इसके नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। किस मंडल में सोम देवता का उल्लेख है? तो वो नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। नेक्स्ट लाइन, इस इसके आठवें मंडल की हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहते हैं। तो आठवें मंडल की जो हस्तलिखित ऋचाएं हैं उसे क्या कहते हैं? खिल कहते हैं। पूछ सकता है आपको खिल किसे कहते हैं? तो ऋग्वेद के आठवें मंडल की हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहते हैं। ऋग्वेद में इंद्र के लिए 250 तथा अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की रचना की गई। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए आप लोग। इंद्र के लिए 250 तथा अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की रचना की गई है। नेक्स्ट आइए देखते हैं यजुर्वेद।
सस्वर पाठ के लिए मंत्रों तथा बलि के समय अनुपालन, बलि के समय जो जिन चीज़ों का पालन करना होता है उनके नियमों का संकलन यजुर्वेद में किया गया है। इसके पाठकर्ता को अध्वर्यु कहते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसके पाठ कर पाठकर्ता को क्या कहते हैं? अध्वर्यु कहते हैं। आइए आगे देखते हैं। यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों तथा विधि विधानों का भी संकलन मिलता है। यजुर्वेद में जो यज्ञ किए जाते हैं, यज्ञ हवन किए जाते हैं, उसके नियमों तथा विधि विधानों किस तरह किया जाता है उसका संकलन यजुर्वेद में मिलता है। यह एक ऐसा वेद है जो गद्य और पद्य दोनों है। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, कौन सा ऐसा वेद है जिसमें गद्य और पद्य दोनों हैं, तो वो आपका है यजुर्वेद। यजुर्वेद में गद्य और पद्य दोनों संकलित हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है हमारा सामवेद। साम का साम का शाब्दिक अर्थ है गान। साम का आर्थिक सॉरी साम का शाब्दिक अर्थ है गान। इस वेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले ऋचाओं का संकलन है। जो यज्ञों के समय पे जो हवन होता है उस दौरान जो गाना गाया जाता है उसका संकलन है। इसके पाठकर्ता को उद्ध्रातु कहते हैं। इसके पाठकर्ता को क्या कहते हैं? उद्ध्रातु। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए। इसके पाठकर्ता को उद्ध्रातु कहते हैं। इसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। इसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। इसे भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। तो सामवेद को क्या कहते हैं? भारतीय संगीत का जनक भी कहते हैं। ये क्वेश्चन में आया हुआ है, एग्जाम में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर के पेपर में, नोट डाउन कर सकते हैं। सामवेद सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। आइए यजुर्वेद। यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिलता। यजुर्वेद और सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिलता। अथर्ववेद, आइए देखते हैं अथर्ववेद क्या है। अथर्ववेद ऋषि ऋषि द्वारा रचित इस वेद में कुल 731 मंत्र हैं। कितने मंत्र हैं अथर्ववेद में? ऋषि द्वारा रचित 731 मंत्र तथा 6000 पद्य हैं। इसके कुछ मंत्र ऋग्वैदिक मंत्रों से भी प्राचीनतर हैं, मतलब ऋग ऋग्वेद से भी ज़्यादा प्राचीन है इसके मंत्र जो हैं। अथर्ववेद कन्याओं के जन्म की निंदा करता है। वहाँ पे कन्याओं को बहुत निम्न श्रेणी में रखा जाता था। अथर्ववेद में कन्याओं के जन्म का निंदा किया गया है। <clears throat> इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं।
सॉरी, इस वेद में सामान्य मनुष्यों के विचारों और अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। ये हमारा है अथर्ववेद। अथर्ववेद में क्या है? मनुष्य सामान्य मनुष्यों के जो विचारधारा थी, जो उनमें व्याप्त अंधविश्वास थे, उनका विवरण अथर्ववेद में मिलता है। नोट नोट डाउन कर लीजिए आप। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है और सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसे नोट डाउन कर लीजिए। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.